नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज हम सीखने वाले हैं मोनोसेफ-SB इंजेक्शन के बारे में कि जो सभी प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो उसकी डिटेल स्टडी करेंगे आज के लेक्चर के अंदर कि उसका यूज़ वगैरह क्या है, उसका डेली डोज क्या रहेगा, साइड इफेक्ट्स क्या हो सकती है एंड वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस की भी डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में और डिटेल में जानते हैं मोनोसेफ-SB इंजेक्शन के बारे में। तो ऐसे ही आपको बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीखना है तो PHARMAROCKS के ऐप पर ये कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं जिसका नाम है मेडिसिन कोर्स। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं मोनोसेफ-SB इंजेक्शन के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन के जिसको हम एंटीबायोटिक कहते हैं और मोनोसेफ जो है उसका ब्रांड नेम है और ये दो दवाइयों का कॉम्बिनेशन है। एक है Ceftriaxone है कि जो एक ग्राम जितना ये इंजेक्शन के अंदर प्रेजेंट है और दूसरा Sulbactam की जो 500 मिलीग्राम जितना ये इंजेक्शन के अंदर प्रेजेंट होता है। फिर आगे बात करें तो ये एक पॉपुलर एंटीबैक्टीरियल मेडिकेशन है और बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ये ट्रीट करता है। मतलब कि जो सभी प्रकार के जो अलग अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शन है उसको ठीक करने के लिए ये इंजेक्शन को जो है वो लगाया जाता है। तो Ceftriaxone की हम बात करें तो ये सेफालोस्पोरिन क्लास का एंटीबायोटिक ड्रग है और सेफालोस्पोरिन्स के अंदर भी जो थर्ड जनरेशन सेफालोस्पोरिन्स हम कहते हैं वो ये मेडिकेशन है। और दूसरा जो है Sulbactam की हम बात करें तो वो बीटा लैक्टामेस इनहिबिटर ड्रग है। मतलब कि क्या होता है कि जब भी कोई एंटीबायोटिक दवाई लेते हैं और उसमें भी समझो कि खासकर बीटा लैक्टामेस जो एंटीबायोटिक होते हैं वो समझो कि आप लेते हैं, जैसे कि पेनिसिलिन है, सेफालोस्पोरिन से, तो बैक्टीरिया क्या करते हैं उनके सामने एक एंजाइम अपने शरीर में से ही प्रोड्यूस करते हैं और वो एंजाइम क्या करता है पेनिसिलिन या फिर सेफालोस्पोरिन के स्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय कर देता है। तो इसके कारण क्या होता है कि जब भी आप ये मेडिकेशंस लेते हैं या फिर इंजेक्शंस लगाया जाता है तो उसकी इफेक्ट कम हो जाती है, because bacteria जो है वो अपने सर्वाइवल के लिए अपने अंदर से ही एक एंजाइम को जो है वो प्रोड्यूस करते हैं और वो एंजाइम का नाम होता है बीटा लैक्टामेज एंजाइम। तो Sulbactam क्या करता है बीटा लैक्टामेज एंजाइम की एक्टिविटी को इनहिबिट कर देता है कि जिससे सेफालोस्पोरिन का स्ट्रक्चर डिस्ट्रॉय होने से बच जाता है और मेडिसिन की जो इफेक्टिवनेस है वो काफी ज्यादा बढ़ जाती है। तो सिंपल शब्दों में समझे तो जो मेडिकेशन है Ceftriaxone उसकी इफेक्टिवनेस को बढ़ाने के लिए Sulbactam जो है वो उसके अंदर मिक्स किया जाता है कि जो बैक्टीरिया अपने अंदर से एक एंजाइम को प्रोड्यूस करके उसकी इफेक्ट को कम करते हैं।
तो यहाँ पे हम पूरा इंजेक्शन देखें तो पाउडर मिलता है आपको, और पाउडर के साथ इंजेक्शन बनाने के लिए वाटर फॉर इंजेक्शन पे दिया जाता है कि यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि स्टेराइल वाटर फॉर इंजेक्शन दिया जाता है। जैसे ये इंजेक्शन को मिक्स किया जाता है तुरंत पेशेंट को लगाया जाता है। दो तरीके से ये इंजेक्शन लगाया जा सकता है। तो दो तरीके हैं यहाँ पे कि ये इंजेक्शन जो है वो इंट्रा वेनस भी लगाया जाता है, मतलब कि वेन में भी लगाया जाता है, और आईएम मतलब कि इंट्रामस्कुलर मसल्स में भी ये इंजेक्शन को जो है वो लगाया जाता है। जब वेन में लगाया जाता है तो खासकर उसको डाइल्यूट किया जाता है। फिर यहाँ पे आप लेबल में भी देखो लिखा है कि Ceftriaxone 1000 मिलीग्राम मतलब कि एक ग्राम जितना है, और Sulbactam जो है वो 500 मिलीग्राम यहाँ पे प्रेजेंट है। और लिखा है कि जब भी आप उसको रिकंस्टिट्यूशन करते हैं मतलब कि पाउडर में से जब इंजेक्शन बनाते हैं तो तुरंत जो है वो उसको यूज कर लेना होता है। और स्टोरेज की हम बात करें तो 30 डिग्री या फिर उसके कम टेम्परेचर पे ये इंजेक्शन को स्टोर करना होता है, लाइट से प्रोटेक्ट करना होता है और बच्चों से दूर रखना होता है। अब बात करते हैं उसके मैन्युफैक्चर, तो यहाँ पे आप लोगो देख रहे हैं अरिस्टो फार्मास्यूटिकल का। तो अरिस्टो फार्मास्यूटिकल जो है वो ये इंजेक्शन के मैन्युफैक्चर है। और अरिस्टो फार्मास्यूटिकल्स की मैं आपको बात बताऊँ तो ये एक इंडियन फार्मास्यूटिकल कंपनी है कि जिसका हेडक्वार्टर्स जो है वो मुंबई में है। आगे जानते हैं मोनोसेफ इंजेक्शन जो है उसके डोज के बारे में। तो कितने डोज में ये मेडिकेशंस लगाई जाती है, तो उसका रेगुलर डोज रहता है एक से लेकर दो ग्राम वेन में या फिर मसल्स में पूरे दिन के अंदर। मतलब कि पूरे दिन के अंदर पेशेंट जो है वो एक ग्राम मिनिमम या फिर मैक्सिमम दो ग्राम जितना ये मेडिकेशन जो है वो रिसीव कर सकता है। और बच्चों के अंदर हम बात करें तो उसके लिए आपको डोज कैलकुलेशन करना होगा। यहाँ पे लिखा है कि 75 से लेकर टोटल 100 मिलीग्राम पर केजी पर डे के हिसाब से जो है वो बच्चों को दिया जाता है। मतलब कि मान लो कि बच्चे का वेट जो है वो 10 किलोग्राम है तो उसके हिसाब से आपको जो है वो डोज फिक्स करना होता है। तो 10 किलोग्राम है तो मान लो वो रेंज हो जाएगी 750 से लेकर 1000 मिलीग्राम पर डे जितना डोज बन जाएगा बच्चों के लिए। पर ये जो डोज होता है ऐसा नहीं कि एक ही साथ दे दिया जाता है, डिवाइडेड डोज में दिया जाता है कि मान लो 250 मिलीग्राम जितना डोज दिन में तीन बार दे या फिर 500 मिलीग्राम दो बार। तो इस तरह से टाइम इंटरवल भी रखना होता है दो डोज के बीच में मिनिमम आठ से लेकर 12 घंटे का टाइम इंटरवल और दो इंजेक्शंस के बीच में रखा जाता है। आगे जानते हैं उसके बारे में। तो मोनोसेफ इंजेक्शंस जो है वो सेफालोस्पोरिन क्लास की जो हमने बात की थर्ड जनरेशन है और इफेक्टिव रहता है पेरेंटरली। तो इंट्रावेनस मतलब कि वेन में या फिर मसल्स में ही ये इंजेक्शन को लगाया जाता है। बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करता है, जैसे कि गोनोरिया की बीमारी को ठीक करने के लिए इंजेक्शन लगाया जाता है। फिर पीआईडी की जो कंडीशन है, पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिसीज हम कहते हैं, उसको भी ये ठीक करता है। मेनिंजाइटिस मतलब कि जो ब्रेन के अंदर इन्फेक्शन होता है बैक्टीरिया के कारण, उसको भी ठीक करता है ये इंजेक्शन।
फिर जो लंग्स में इन्फेक्शन होता है या फिर ईयर में इन्फेक्शन हुआ है, स्किन इन्फेक्शन हुए, या फिर यूरिनरी ट्रैक के अंदर बैक्टीरियल इन्फेक्शन फैला है, ब्लड के अंदर कोई इन्फेक्शन फैला है बैक्टीरिया के कारण, आपके बोन्स या कि हड्डियों के अंदर इन्फेक्शन है, जॉइंट्स के अंदर इन्फेक्शन है, एब्डोमिनल इन्फेक्शन मतलब कि जो पेट में इन्फेक्शन होता है ऐसी कंडीशन जो हम कहते हैं, या फिर सेप्टिसेमिया की कंडीशन कि जो इसको एब्डोमिनल सेप्सिस भी कहा जाता है, या फिर मल्टी रेजिस्टेंस टाइफाइड फीवर है। तो ये सभी नंबर ऑफ बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ठीक करने के लिए मोनोसेफ-SB इंजेक्शन लगाया जाता है। अब बात करते हैं कि ये मेडिकेशंस काम कैसे करती है। तो जैसे सेफालोस्पोरिन पेनिसिलिन की तरह ही काम करती है। ये मेडिकेशंस क्या करते हैं कि जो बैक्टीरिया के अंदर उनकी एक सेल वॉल होती है, यहाँ पे जो आप डायग्राम में देख सकते हैं कि यह सेल वॉल सिंथेसिस को इनहिबिट करते हैं कि बैक्टीरिया के आसपास ये एक पूरी प्रोटेक्टिव सेल वॉल होती है। तो ये जो मेडिकेशन है मोनोसेफ, तो ये क्या करता है डायरेक्टली और सेल वॉल जो होती है सिंथेसिस उसको डिस्ट्रॉय कर देता है, मतलब कि सेल वॉल का सिंथेसिस ही नहीं होने देता। और ये सेल वॉल ना होने के कारण बैक्टीरिया जो है वो अपना स्ट्रक्चर अच्छे से मेंटेन नहीं कर पाते और वो बैक्टीरिया जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है, आगे वो सर्वाइव नहीं कर पाता और धीरे धीरे ये मेडिकेशंस लेने के बाद इन्फेक्शन जो है वो कम हो जाता है। आगे बात करते हैं ये मेडिकेशंस की कुछ साइड इफेक्ट्स की, जैसे कि हाइपोप्रोथ्रोम्बिनेमिया करवा सकती है, मतलब कि ब्लीडिंग जो है वो इंक्रीज करवा सकती है कुछ केसेस के अंदर। सेकंड हम देखें तो जो ब्लीडिंग के जो कॉम्प्लिकेशंस इंक्रीज करवा सकती है, यूरिनेशन जो है वो पेनफुल हो सकता है, उसके कारण नोजिया वॉमिटिंग कुछ लोगों को हो जाते हैं, हार्ट बर्न मतलब कि सीने में जलन जैसा कुछ लोगों को फील होता है, चेस्ट पेन हो जाना, स्टमक टेंडरनेस पेन या फिर ब्लोटिंग मतलब कि पेट में गैस बनना, पेट में थोड़ा सा दर्द होना, ऐसा कुछ लोग फील करते हैं। एंड सीवियर पेन हो सकता है आपको बैक साइड में या फिर साइड में। दूसरे कुछ साइड इफेक्ट्स देखें तो डिजीनेस या फिर हेडेक जैसा कुछ लोग फील करते हैं, पेन हो जाता है आपको, स्वेलिंग हो जाती है आपके जीभ के ऊपर, कई बार जो लम्प्स जैसा फॉर्म हो जाता है कि जहाँ पे इंजेक्शन दी जाती है कि जिसको हम इंजेक्शन साइट रिएक्शंस भी कहते हैं, और स्वेटिंग मतलब कि पसीना ज़्यादा होना, वजाइनल इचिंग या फिर डिस्चार्ज, यीस्ट इन्फेक्शंस, एनीमिया कि जिसको हम लो एचबी या फिर लो आरबीसी की कंडीशन कहते हैं। उसके अलावा चेंज इन टेस्ट या फिर फ्लशिंग जैसा पेशेंट जो है वो फील करते हैं। कॉन्ट्राइंडिकेशंस की हम बात करें तो समझो कि किसी को पेनिसिलिन की एलर्जी है, सेफालोस्पोरिन्स की एलर्जी है, बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक्स की एलर्जी है, तो उन लोगों को ये मेडिकेशंस नहीं लेनी चाहिए। तो खास पेशेंट काउंसलिंग करना जरूरी है, मेडिकल हिस्ट्री चेक करना जरूरी है ये इंजेक्शन को लगाने से पहले। फिर दूसरा ये ध्यान रखना है कि अगर पेशेंट को डायरिया हुआ है और डायरिया होने का रीज़न है क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिल बैक्टीरिया, तो ऐसे कंडीशन में ये इंजेक्शंस को नहीं लगाया जाता। फिर हीमोलाइटिक एनीमिया के पेशेंट है, लीवर प्रॉब्लम है, ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स के पेशेंट से, गैल ब्लेडर रिलेटेड किसी को बीमारी है, रीनल इम्पायरमेंट के पेशेंट है, या फिर जिनकी स्किन जो है वो येलोविश है, स्पेशली जो न्यू बॉर्न बेबीज के अंदर, तो ये सभी कंडीशंस के अंदर मोनोसेफ-SB इंजेक्शन नहीं लगाया जाता। प्रेगनेंसी की हम बात करें तो प्रेगनेंसी के कैटेगरी बी के अंदर है, मतलब कि कुछ ऐसे खास रिजल्ट नहीं है उपलब्ध कि जो खासकर एनिमल स्टडी के ही रिजल्ट उपलब्ध है, पर ह्यूमन स्टडीज के कोई रिजल्ट इतने अवेलेबल नहीं है। पर सेफ साइड के लिए हम चले तो Ceftriaxone जो है वो खासकर प्रेगनेंसी के दौरान यूज़ नहीं करना चाहिए, because negative effect कई बार जो है वो न्यू बॉर्न बेबीज़ के ऊपर या फिर जो डेवलपिंग फीटस है उसके ऊपर हो सकती है। तो ऐसे ही सीखे डिटेल में मेडिसिन कोर्स के अंदर PHARMAROCKS के ऐप पर कि जहाँ पे आप बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीखते हैं, उनके STUDY MATERIAL को एक्सेस करते हैं। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 9016312020 या फिर हमारे ऐप को डाउनलोड करें। Good luck and all the best.